बिजनौर में सुप्रीम कोट के आदेश के बाद होमगार्डों में खुशी की लहर है। अब होमगार्डों को भी पुलिस के समान वेतन मिलेगा। इस समाचार के बाद होमगार्ड गदगद हो गए हैं। और एक दूसरे को मिठाई खिलाकर उन्होंने अपनी खुशी का इज़हार किया है। सुप्रीम कोट ने उतरप्रदेश के सतर हजार होमगार्डों को राहत दी है। इन होमगार्डों को कॉंस्टेवल के नियूनितम वेतन के अनुरूप भत्ता मिलेगा। हालांकि शीर्स अदालत ने होमगार्डों को नियमित करने से इंकार कर दिया है। ना ही मान दे लेकिन अब शीर्स अदालत ने यूपी सरकार को होमगार्डों को दिसंबर 2016 से ये भत्ता देने के लिए कहा है। सरकार को आठ हफते के में आदेश चारी करने के बाद कही गई है। जो हाई कोट ने हमारे लिए 2016 दिसंबर 2016 दिसंबर में फैंसला दिया दा पुलिस के समान बेतन देने का उसको सपा सरकार्ण आपत्ती लगा जी थी। और आज सुप्रीम कोट ने फिर से दुवारा लागू कर दिया। इसलिए सभी होमगारों में बहुत खुशी की लहर है। इनका कैना है जो हमारा बेतन था कम मिलता था पुलिश के कास्टेबल की विरोबर वो अब हमारा बेतन इतना ही मिनने लेगा इसे इनके गरों में भी और इनमें भी खुझी की लहर दोड़ी है। लगातर नियमिती करण की मांग करते हैं होमगार काईवर प्रदर्शन धर्ना प्रदर्शन भी देखे गए हैं और इस तरीके से क्योंकि समान वेतन की मांग करते थे लेकिन सुप्रीम कोट ने नियमिती करण की मांग नहीं किये। क्या होमगार्ट इस पैसले से खुश है हाँ भी तो यह इनका जो बेतन का मामला है उसी से यह खुश है इनने दो जाब सोलन है अपना दाखिल किया था और उसमें अब इनको कहीं जाकर खुशी का मौल मिला है उसे से यह खुश है उन्हें नकावी बेतन हमारा बढ़ गया त इस पैसा में मिलता नहीं था जी बहुत बढ़ शुक्रिया लोगे दिस तमाम जानकारी के लिए और हमाई साथ जुढने के लिए तो आपको उता दें कि सुप्रीम कोट ने होंगार्णों को अब पुलिस के समान वेतन देने की बात कहिए और आठ हफते में योगी सरकार को इसे जुआरी करने के भी आदेश दे दिये हैं